नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। जिंदगी में कोई प्यार से प्यारा नहीं मिलता, जिंदगी में कोई प्यार से प्यारा नहीं मिलता। जो है आपके पास उसको संभल कर रखना, क्योंकि एक बार खोकर प्यार फिर दोबारा नहीं मिलता। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज की डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज जिनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है उनको मेरी तरफ से ढेर सारी गुड विशेस। तो चलिए शुरू करते हैं। चिंगारी का खौफ ना दो हमें, दिल में आग का दरिया बसाए बैठे हैं। जल जाते कब के इस आग में, मगर खुद को आंसुओं में भिगोए बैठे हैं। मरने वालों को रोने वाले हजार मिल जाएंगे, मगर जो जिंदा है उसे समझने वाला एक भी नहीं मिलता। आपको भी कभी कोई समझने वाला नहीं मिला, पर आप चिंता मत करें और अपनी मंजिल पर ध्यान दें। लोगों को अपने आप एक दिन आपकी अहमियत जरूर पता चलेगी। रुखसत हुए तेरी गली से हम आज कुछ इस कदर, लोगों के मुंह पे राम नाम था और मेरे दिल में बस तेरा नाम था। कभी पत्थर की ठोकर से भी आती नहीं खरोच, और कभी एक जरा सी बात पर इंसान बिखर जाता है। आपको भी कभी भी किसी की बात को दिल पर लगाकर बिखरना नहीं, आपको हर कदम पर संभल कर चलना है।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए शुभ रंग यानी कि लकी कलर रहने वाला है सफ़ेद यानी कि वाइट, और शुभ अंक रहेगा चार। आज का जो दिन है वो आपके लिए खुद का कुछ काम शुरू करने का हो सकता है। अगर आप में कोई विशेष कला का ज्ञान है, स्पेशली लेडीज़ जो है, आज आप अपनी किसी खूबी को करियर के रूप में ले जाना चाहते हैं तो उसके लिए प्लानिंग्स करने का अभी समय है। आप ज़रूर कीजिए, आपके साथ भगवान की कृपा बनी रहेगी। आज आपको अपने लिए फिर से नए सिरे से सोचने की ज़रूरत पड़ सकती है। दिन आपके लिए बहुत ही लाभ देने वाला भी हो सकता है, बल्कि आपको जो है अपनी कोशिशों को लगातार जारी रखना चाहिए। निश्चित रूप से आपको सफलता अवश्य मिलेगी। वहीं आज जो है विद्यार्थियों यानी कि स्टूडेंट्स को अपनी प्रतियोगी संबंधी परीक्षा में उचित रिजल्ट मिल सकते थे, जैसा कि आप चाहते थे वैसा ही होगा। आज सपने साकार करने का दिन है आपका, इसीलिए खूब मेहनत से काम करें। कहीं अगर आप अपना पैसा इन्वेस्ट करने के लिए सोच रहे हैं तो फौरन कर दीजिए, समय बहुत अच्छा है। आज कोर्ट कचहरी के मामलों में भी आपको बहुत राहत मिलेगी, कई मामले आसानी से आपके सुलझते नजर आएंगे। भाइयों के साथ भी कुछ लाभकारी परिस्थितियों पर विचार विमर्श हो सकता है।
आज आलस की वजह से किसी भी काम को करने का प्रयास ना करें, क्योंकि इसकी वजह से जो आपके कुछ काम है उसमें देरी हो सकती है। प्लानिंग्स को क्रियान्वित करते समय कुछ दुविधा की स्थिति रहेगी, यानी कि अगर आप उस प्लानिंग को जो है सच में उसको एक रूप देना चाहते हैं तो उसमें आपको काफ़ी दिक्कतें आ सकती हैं। इसके लिए नज़दीकी व्यक्तियों की जो सलाह है वो लेना आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। आज का दिन आपके लिए कई तरह के साधनों की उपलब्धि भी दिलवाने वाला होगा। कुछ प्रॉब्लम्स जो आपके लिए लंबे समय से परेशानी का कारण बनी हुई थी, उनमें से कुछ का जो है सोल्यूशन हो सकता है। आज आपको अपने जो है थॉट्स पर काम करना होगा, तब्दीली लानी होगी। आज आपको इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा कि आपकी बातों से किसी को कोई जो है प्रॉब्लम ना हो, कोई आहत ना होने पाए। इस बात का जो है आज आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। आज जो है ग्रहों की स्थितियाँ जो बनी हुई हैं आपके लिए बहुत ही अच्छे अवसर प्रदान कर रही हैं। सितारे कह रहे हैं कि आपको इनका भरपूर मात्रा में उपयोग कर लेना चाहिए, क्योंकि ऐसी स्थितियाँ बार बार नहीं बनती। आपके जो सारे के सारे काम हैं वो आसानी से कंप्लीट होते नजर आएँगे। इसका श्रेय आपके ग्रहों की स्थिति पर जाता है, जिसकी वजह से आपका जो मन है वो भी प्रसन्नचित्त रहेगा। लेकिन इस बात का भी ध्यान रखिए कि काम की अधिकता के प्रभाव के कारण आपका जो स्वास्थ्य है वो थोड़ा डावाडोल हो सकता है। आज स्वास्थ्य में जो है आपके पेट दर्द हो सकती है, ज़्यादा काम अगर बोझिल होगा तो, इसलिए आपको रेस्ट करने की भी सलाह दी जाती है। साथ ही आपको बोलचाल का लहजा नरम रखना होगा। कटुवाणी की वजह से कुछ लोगों से नाराजगी पैदा हो सकती है, जो कि अच्छी बात नहीं है, इसलिए ध्यान रखिएगा। अब आगे बढ़ते और बात करते हैं बिजनेस और करियर की। तो व्यवसाय के स्थल पर सहयोगियों का कार्य के प्रति पूर्ण समर्पण रहेगा, यानी सब कुछ आप अपने जो है काम पर ही फोकस करेंगे और आपका भी दबदबा बना रहेगा। नौकरी पेशा लोगों को अगर नौकरी में कोई बदलाव संबंधी अवसर मिले हैं तो फौरन उसे ले लेना चाहिए, क्योंकि ये आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकते हैं। इसी के साथ ही जॉब में आज नए प्रोजेक्ट मिलने के आसार है, नई डील हो सकती है, टारगेट मिल सकता है आपको और उसको पूरा करने के लिए आपको तत्पर रहना होगा। जो लोग बिजनेस में हैं उन्हें नए सौदों की प्राप्ति भी हो सकती है, यानी कि इससे जो है आने वाले जो दिनों की मुश्किलें हैं वो थोड़ी बढ़ेंगी ज़रूर, लेकिन आर्थिक स्थितियां जो है वो काफ़ी बढ़िया रहेंगी। व्यवसाय की दृष्टि से दिन बहुत ही उत्तम कहा जा रहा है। सितारे कहते हैं कि कुछ बाहरी स्रोतों से चल रही बातचीत का आज उत्तम परिणाम सामने आ सकता है। और हाँ, इम्पोर्टेंट अवसर मिलने के भी योजनाएं बन रही हैं। सितारे कह रहे हैं कि आज आपको बहुत से अच्छे अवसर मिल सकते हैं अपने काम को बढ़ाने के लिए, अपनी योग्यता को दिखाने के लिए। साथ ही साथ में कुछ समय से आ रहे उतार चढ़ावों में भी आज ठहराव आने की संभावना नजर आ रही है।
जॉब में जो है मन आप में से कुछ लोगों का आज नहीं लग पाएगा, ध्यान ज़्यादा उधर उधर की बातों पर लगा रहेगा। बोरियत महसूस कर सकते हैं कि बस छुट्टी हो और हम घर जाएं, ऐसा मन में फीलिंग्स आ जा सकती हैं जो लोग नौकरी करते हैं। नए काम की तलाश भी हो सकती है आपको, क्योंकि मन जो है वैरायटीज़ का आशिक है, इसलिए आज आप कुछ अलग करने की सोचेंगे और अपनी जॉब को बदलने का भी विचार भी बना सकते हैं। चलिए ये बात हमने की बिजनेस और करियर की, अब बात करते हैं लव लाइफ की। तो आज लव लाइफ कहती है कि व्यस्तता के बावजूद आप घर परिवार को प्राथमिकता दें, यानी कि सबसे पहली जो चीज़ है आपको अपने परिवार के लिए ही करनी चाहिए, जिससे जो है पति पत्नी का आपस में सामंजस्य बहुत ही मजबूत होता नजर आएगा। इसके साथ ही घर की सुख सुविधाओं पर भी ध्यान देना होगा, क्या चीज़ खराब है, क्या चीज़ सही नहीं है, उसको ठीक करवाइए। घर की चीज़ों पर आज आपको फोकस करना चाहिए। वैवाहिक जीवन के लिए समय बढ़िया रहेगा। प्रेम के संबंधों में समस्याएं आ सकती हैं, स्पेशली जो अभी नए नए रिश्ते बने हैं उनमें प्रॉब्लम ही आ सकती है। आज आपको अपनी परेशानियों को परिवार के साथ ज़रूर शेयर करना चाहिए। आपको जीवन साथी से पूरा पूरा सहयोग भी मिलेगा, पेरेंट्स का सपोर्ट भी साथ में मिल सकेगा। पेरेंट्स जो है आपकी बात को जो है अच्छी तरह से समझने की कोशिश करेंगे। आज पारिवारिक लोगों के साथ खरीदारी करने में आपको बहुत ही खुशियां महसूस हो सकती हैं। इसी के साथ ही जीवन साथी का आपके प्रति पॉजिटिव रवैया आपके मनोबल को और भी मजबूत बनाएगा, जिससे आप काफ़ी गर्व और फक्र महसूस करेंगे। तो चलिए बात करते हैं आज के स्वास्थ्य के बारे में, यानी कि हेल्थ। तो हेल्थ कहती है कि आज काम की अधिकता की वजह से थकान होगी, जैसा कि मैंने पहले भी स्टार्टिंग में कहा था, और हाँ, कमज़ोरी तो महसूस होगी ही होगी। खान पान की चीज़ों पर जो है आपको विशेष रूप से ध्यान होगा। हेल्थी हेल्थी डाइट लेनी चाहिए और साथ में आराम तो करना ही होगा। आज आपको जो है सेहत का साथ मिल पाएगा, अपनी पूरी ऊर्जा को काम पर लगा सकेंगे। आपको अपनी मेंटल हेल्थ पर भी फोकस करना है, ये ना हो कि आपका दिल कहीं है और दिमाग कहीं और है, इसलिए जो है आपको मेंटल जो हेल्थ आपको ध्यान में रखनी होगी इस बात का। गले में आज कई लोगों को खांसी वगैरह हो सकती है, गले में इन्फेक्शन हो सकती है। आयुर्वेदिक चीज़ों का अगर आप सेवन करते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा आज आपको देखने को मिल सकता है। तो चलिए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए जो है विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए या फिर बजरंग बाण का पाठ कर सकते हैं। अगर आप पाठ नहीं कर सकते हैं, आपको जल्दी है, तो आप भगवान हनुमान जी के मंत्रों का जाप जो है वो 21 बार कर सकते हैं, इससे आपको बहुत ही राहत मिलेगी। और साथ ही साथ में अगर आप अपने इष्ट देव को प्रसन्न करते हैं किसी भी रूप में, उनकी आज्ञा मानते हैं या फिर कोई सत्संग वगैरह सुनते हैं, तो उससे आपको बहुत राहत मिल सकती है। सत्संग हमेशा सुनते रहिएगा, क्योंकि सत्संग से जो है आपको, जो हम सबको जो है अपनी खामियों के बारे में पता लगता रहता है, तो उससे हम अपनी खामियों को दूर करते हैं। तो इस बात का आज विशेष रूप से ध्यान रखिएगा।
तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलेगा। धन्यवाद।